Hello guys, welcome to the new another video. और आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने laptop se screenshot kaise le सकते हो and how to take a screenshot in your laptop. तो चलते हैं दोस्तों अपने laptop की ओर एंड यहाँ पर मैं ओपन करने वाला हूँ एक ब्राउजर एंड ब्राउजर के थ्रू दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने laptop में screenshot kaise le सकते हो। और साथ ही दोस्तों आपको इस screenshort में आपको चार ऐसे मोड्स देखने को मिलने वाले हैं जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं। एंड ये मोड्स दोस्तों किस तरीके से काम करते हैं एंड इन मोड से आप किन किन तरीकों से स्क्रीनशॉट्स ले सकते हो, ये सारी चीज़ें मैं दिखाने वाला हूँ। तो जैसा कि दोस्तों मैंने ब्राउजर ओपन कर लिया है एंड इसमें हमने एक टाइगर का screenshort लेने वाले हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हो एंड इसके लिए दोस्तों आपको शॉर्टकट कीज का यूज करना है and Windows plus shift and साथ ही दोस्तों आपको एस को प्रेस करना है। एंड इन तीनों को प्रेस करने के बाद आप देख सकते हो कि आपके सामने ये चार मोड आ चुके हैं, जिसका पहले का नाम है दोस्तों आपका रेक्टेंगुलर मोड एंड इसी के थ्रू हम पहला screenshort लेने वाले हैं। एंड इसमें भी आपको चार मोड्स मिल रहे हैं बट हम अभी पहले वाले को यूज करने वाले हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हो इसका नाम है रेक्टेंगुलर मोड एंड ये काम क्या करता है दोस्तों अभी आपको पता चल जाएगा। एंड जैसा कि आप देख सकते हो ये टाइगर है एंड मुझे सिर्फ और सिर्फ इसी टाइगर का ही फोटो चाहिए। एंड ये देखो आप किस तरीके से इसका screenshort आप निकाल सकते हो। और ये दोस्तों आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है क्योंकि बहुत सारे लोगों को किसी एक पार्टिकुलर एरिया का या फिर किसी पार्टिकुलर फोटो की ज़रूरत पड़ती है अपने वर्क के लिए। तो जैसा कि आप देख सकते हो तो हमारा जो screenshort है दोस्तों वो निकल चुका है एंड ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। और क्वालिटी की बात करें दोस्तों तो क्वालिटी कहीं से भी ख़राब नहीं होने वाली है अगर आपकी फ़ोटो अच्छी है तो। ये दोस्तों हमने ओपन कर लिया अपना दूसरा वॉलपेपर एंड इसमें मैं बताऊंगा कि आप अपने दूसरे मोड का किस तरीके से यूज़ कर सकते हो, जिसका नाम है दोस्तों फ्री फ्रॉम स्निप। एंड इसे दोस्तों हमने ओपन कर लिया एंड ओपन करने के बाद अब मैं इसका screenshort लेकर दिखाऊंगा फ्री फ्रॉम मोड के थ्रू, जो हमारा दूसरा मोड था दोस्तों। एंड इसमें आप देख सकते हो कि ये किस तरीके से काम करता है। तो पहले वाले से तो आप समझ गए होंगे कि ये काम किस तरीके से करता है और क्या करता है, बट गाइस अच्छे तरीके से समझना और अच्छे तरीके से देखने में ज़्यादा मज़ा आता है। तो ये आप देख सकते हो दोस्तों कि मैं किस तरीके से इस कार का screenshort निकाल रहा हूँ। तो ये दोस्तों एक्चुअली में ये काम कहाँ पड़ता है कि जैसे कि अगर आप पीएनजी टाइप की कुछ क्लिप्स बनाना चाहते हो और आपको किसी एक फ़ोटो का क्लिप चाहिए उसके अंदर का, तो वो उसमें आपका ये काफ़ी ज़्यादा काम आने वाला है। एंड अब आप देख सकते हो दोस्तों कि हमारा जो screenshort है वो निकल चुका है, वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से। तो ये है दोस्तों हमारा सेकेंड ऑप्शन जिसका नाम था फ्री फ्रॉम मोड। वैसे तो मैंने कई बार नाम ले लिया है तो आप समझ चुके होंगे। एंड अब मैं दोस्तों बताने वाला हूँ हमारे थर्ड मोड के बारे में, जिसका नाम है विंडो मोड। एंड इसमें दोस्तों हम कोई एक फ़ोटो चूज़ कर लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो मैंने ये BMW car को चूज़ किया है। एंड इस ये दोस्तों बहुत ही सिंपल है, जैसे कि अगर इसमें आप screenshort लेते हो तो ये सिर्फ आपके पूरे Windows का screenshort लेगा। मान के चलो कि आपके पूरे के पूरे फोटो का screenshort निकाल देगा। जैसा कि देख सकते हो दोस्तों कि इसने एक एरिया को चूज कर लिया है पूरे एंड उसका ये screenshort निकाल लिया है। एंड लास्ट का जो आप नीचे की जो लाइन देखते हो जहां से आप अपने laptop को ऑन ऑफ करते हो उसका screenshort ये नहीं लेता है। यही है दोस्तों इस Windows मोड का काम।
एंड जो लास्ट वाला हमारा मोड है दोस्तों, जिसका फुल स्क्रीन मोड नेम है, जो हमारा चौथा screenshort मोड है, इसका काम सिंपल सा है गाइस, इसमें कुछ होता नहीं है। इसके थ्रू आप पूरे के पूरे Windows का screenshort एक बार में निकाल सकते हो। जैसा कि आपको याद होगा कि आप जब अपने फ़ोन में screenshort लेते हो थ्री फिंगर्स के थ्रू, या फिर आप अगर बटन के थ्रू screenshort लेते हो, तो आप देखते होंगे कि आपके पूरे पेज का screenshort आ जाता है। ये कुछ उसी तरीके से काम करता है। तो यही था दोस्तों इसी वीडियो में, लेकिन एक चीज़ और याद रखना कि आप जो भी screenshort लेते हो उसे सेव ज़रूर कर लेना, क्योंकि आपको सेव भी करना पड़ेगा।